नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Higher Education में एक बार फिर आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त राहुल। और आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं delhi university के बीएमएस प्रोग्राम या फिर ip university के BBA Entrance Exam में पूछे जाने वाला important section business aptitude and business awareness के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आज हम डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो आज जो हम बना रहे हैं सिर्फ delhi university और ip university के लिए नहीं है, दिल्ली के अलावा जितने भी एंट्रेंस एग्जाम्स है नेशनल लेवल पे जो कंडक्ट होते हैं, चाहे वो ugat हो, इसमें भी आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। Business Aptitude का मतलब होता है कि बिजनेस के बारे में आपकी क्षमता कितनी है, आप बिज़नेस को कितना समझते हो, बिज़नेस की जो क्वेश्चंस आते हैं उनको आप कैसे रिलेट कर पाते हो, इसी को हम Business Aptitude बोलते हैं। सो Business Aptitude का मतलब ये नहीं है कि ये आपको क्लास ट्वेल्थ में पढ़ाया गया हो या फिर इसकी कोई बुक आती है। ये सिर्फ आपको एक जनरल कॉन्सेप्शन है कि आप कितने तैयार हो एक बिज़नेस को समझने के लिए। सो एक एक करके हम सारे क्वेश्चंस पे नज़र डालते हैं ताकि आपको आइडिया हो जाए कि Business Aptitude में किस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर वन देख सकते हैं आप, car model Cedia was owned by which company? Mitsubishi, Renault, General Motors या फिर फोर्ड। तो ये चार ऑप्शंस आपके सामने हैं और इसमें हमें करेक्ट ऑप्शन, जैसे देखो इसमें कुछ कॉन्सेप्चुअल नहीं होता, ये आपको पता होना चाहिए, एक तरीके का जीके है, जनरल नॉलेज की तरह है, आपको इसे लर्न करना पड़ेगा, इसमें कॉन्सेप्ट्स आप नहीं ढूंढ सकते। तो जितना आपने देखा, जितना आपने सुना है, अपनी नॉलेज को आपको बूस्ट करना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है मित्सुबिशी। सो जो सीडिया कार है ये मित्सुबिशी का एक मॉडल था। इसके बाद है question number two, H L is an which company, मतलब किस टाइप की कंपनी है? Music company, electricity company, packaging company, IT company. So आपके नॉलेज में काफ़ी होगा कि एच एल के आपने देखेंगे कंप्यूटर्स भी आते हैं, टेक्निकल डिवाइसेस भी काफ़ी ज़्यादा बनाती है कंपनी। तो ऑब्वियसली बात है इसका जो आंसर है डी है, IT company. Question number three देखते हैं, which company is not in the tractor manufacturing business? H M T, Escorts, Telco, Eicher. So ये कंपनीज है, आपने सुना होगा कि बहुत बड़े बड़े लॉजिस्टिक्स कंपनी ये बनाती है, मतलब जो लॉजिस्टिक्स के लिए बड़े बड़े ट्रक्स होते हैं ये कंपनीज मैन्युफैक्चर करती हैं। बट इनमें जो कंपनी ट्रैक्टर नहीं मैन्युफैक्चर करती वो कौन सी कंपनी है? वो है टेलको। सो टेलको का कोई भी मॉडल अभी तक ट्रैक्टर का नहीं आया है। क्वेश्चन नंबर फोर है, the job site shine dot com is own by. तो शाइन डॉट कॉम एक वेबसाइट है जो बेसिकली रिक्रूटर होती है, आ, आपको पोर्टल प्रोवाइड करती है जहाँ पे आप अपने जॉब्स रिज्यूम पोस्ट कर सकते हो। तो इसका ऑप्शन ए है Indian Express, Times of India, Hindustan Times, DNA. So ये चार ऑप्शन है आपके पास, तो आपको जो करेक्ट आंसर है इसमें वो है एच टी।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5, Singer is known in the market for the manufacture of. तो इसके ऑप्शंस हैं radios, sewing machine, cycles, televisions. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है sewing machine. So Singer is known in the market for manufacturer of sewing machine. So next question है, when there is inflationary trend in the economy what would be the trend in the pricing of the bank products. So इसके ऑप्शंस है decreasing trend, constant trend, increasing trend, there is no relevance of inflation in pricing of banking products. तो इसका करेक्ट आंसर है C, increasing trend. So next question is question number 7, water purifier Pureit is a brand of P and G company, Nestle, ITC, Hindustan Unilever. So ये चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। अब आपको ध्यान रखना है, आपने कई बार देखा भी होगा, हम काफ़ी टाइम हमारी नज़र पड़ जाती है, कोई प्रोडक्ट हमारे पास आता है तो हम उसके अगर टैग्स वगैरह देखते हैं बारकोड के यहाँ पे उनका एक कंपनी का नाम लिखा होता है कि किस कंपनी से ये मैन्युफैक्चर हुआ है। सो वाटर प्यूरीफायर जो बेसिकली आया है वो हिंदुस्तान यूनिवर, यूनिलीवर के थ्रू आया है। तो अब हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। Which among the following is a cause of inflation? Unfavourable balance of payment, rise in external loans, deficit financing, a hike in the CRR by the central bank of the country. तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं कि इन्फ्लेशन का मतलब होता है जब किसी प्रोडक्ट का सडन प्राइस बढ़ जाता है और उसकी परचेजिंग कम हो जाती है तो उसको हम बोलते हैं इन्फ्लेशन। और इन्फ्लेशन का कॉज क्या होता है? Deficit financing. जब इनसफिशिएंट अमाउंट ऑफ मनी होगा तो ऑब्वियसली बात है परचेजिंग भी कम हो जाएगी। सो क्वेश्चन नंबर 9 पे हम मूव करते हैं। The horizontal demand curve parallel to x-axis implies that the elasticity of demand is option A is 0, B is equal to 1, C is infinite, D is greater than 0 but less than infinity. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है infinite. Next question is question number 10, package water Himalayan is from HUL Hindustan Unilever, B option है टाटा, सी है आईटीसी, डी है ब्रिटानिया। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है टाटा। सो टाटा के थ्रू ही पैकेज वाटर हिमालयन बनाया जाता है। सो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि बिजनेस एप्टीट्यूड में बेसिकली बिजनेस से रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि किस ब्रांड को कौन ओन करता है, किस ब्रांड का क्या प्रोडक्ट रहा है पहले, और कोई पॉपुलर प्रोडक्ट है उसी के बारे में ज़्यादा पूछा जाता है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं Business Aptitude में। तो हम मूव करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। Which of the following products industry are classified in network product category. So network की कैटेगरी में कौन से प्रोडक्ट आते हैं? ए ऑप्शन है mobile phones and laptops industry, iron and steel industry, fertilizers industry, cotton textiles and readymade garments industry. तो नेटवर्क आपको पता है कि नेटवर्क प्रोडक्ट में मोस्टली क्या आते हैं, mobile phones and laptop industries. Next question number 12 हम देखते हैं। Name the campaign launched by Life Insurance Council to raise awareness about the importance of life insurance.
ऑप्शन ए है योगक्षेमम वहाम्यहम, बी है you click we cover, C है जिम्मेदारी का हमसफ़र, डी है सबसे पहले लाइफ इंश्योरेंस। तो एक तरीके के स्लोगन्स हैं जो आपके टिप पे आ जाते हैं जब हम एडवर्टीजमेंट देखते हैं टीवी पे या फिर किसी होर्डिंग्स को देखते हैं तो वहाँ से हमारे माइंड में स्टोर हो जाता है। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सबसे पहले लाइफ इंश्योरेंस। तो जितने भी आपने मेडिकल या फिर लाइफ इंश्योरेंस या फिर जितनी पॉलिसी से रिलेटेड आपने आज तक जो भी कमर्शियल्स देखे हैं उन सब के स्लोगन्स आप याद रखेंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम थर्टीन देखते हैं। Timothy Donald Cook popularly known as Tim Cook is the chief executive officer of which these company. Option A है गूगल, बी है ट्विटर, सी है अमेजॉन, डी है एप्पल। सो, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डी एप्पल, जो कि पहले स्टीव जॉब्स हुआ करते थे सीईओ। टू थाउजेंड इलेवन में जब उनकी डेथ हुई तो उसके बाद आ, टिम कुक ने अपना हैंडओवर किया सीईओ की पोस्ट पे। सो, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है D Apple. Next question number fourteen देखते हैं। The goods and services tax was proposed by a task force whose president was. तो आपको समझ में आ गया होगा जीएसटी की बात हो रही है यहाँ पे। Option A is Vijay Kelkar, B है मोंटेक सिंह अहलूवालिया, सी अरुण जेटली, डी नरसिम्हन। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है विजय केलकर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हम देखते हैं। SBI Life Insurance Limited is a joint venture life insurance company of State Bank of India and option A है HDFC Life Insurance Company, Life Insurance Corporation of India, BNP Paribas Cardif, ICI Prudential Life Insurance Company. So आप इन सब में ऑप्शंस आपके सामने बहुत जाने पहचाने से दिख रहे हैं, तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर है वो है BNP Paribas Cardiff। और ये एक इंटरनेशनल बैंक है जिसके बहुत सारी ब्रांचेस अलग अलग कंट्रीज़ में है। तो इसका SBI Life Insurance Limited joint venture है एसबीआई का और बीएनपी परिबास कार्डिफ का। Next question is question number sixteen. Indian multinational steel making company Tata Steel Limited is headquartered in. So जो टाटा स्टील लिमिटेड का हेडक्वार्टर किस स्टेट में है? Option A is Mumbai Maharashtra, B है कोलकाता वेस्ट बंगाल, सी है भुवनेश्वर उड़ीसा, रांची झारखंड। तो इसका जो राइट आंसर है वो है मुंबई महाराष्ट्र। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर मूव करते हैं। Dash is a social device for eliminating और reducing the loss of society from certain risk. So option A है इसका कॉन्ट्रैक्ट, बी है premium, C discount, D insurance. तो आपके सामने जो वर्ड है यहाँ पे जो सुटेबल है यहाँ पे फिल करने के लिए वो है insurance. Insurance is a social device for eliminating और reducing the loss of society from certain risk. तो आपने देखा होगा कि हम इंश्योरेंस क्यों करते हैं, किसी पॉलिसी को क्यों लेते हैं, ताकि हम अपने फ्यूचर प्लान्स को सिक्योर कर सकें। इसके बाद है question number eighteen, you will find base line, headline and sub headline in ऑप्शन ए है रेडियो एड, बी है ऑनलाइन एड, सी है वर्बल एड और डी है प्रिंट एड। तो आपने देखा होगा कि base line, headline, sub headline, ये किन चीज़ों में आपने ज़्यादातर नोटिस करा होगा। तो मोस्टली ये सब जो चीज़ें होती हैं वो प्रिंट एड में होती हैं। न्यूज़पेपर में भी आपने देखा होगा कि बेस लाइन होती है, उसकी हेडलाइन होती है, फिर एक छोटी सी सब हेडलाइन भी आ जाती है। ऑनलाइन एड में भी आजकल देखने को मिलता है, टीवी जब हम देखते हैं तो वहाँ पे भी आपने देखा होगा हेडलाइन आती है, फिर नीचे एक बेस लाइन चल रही होती है। सो इसका ऑप्शन जो इस ऑप्शन में अगर देखते हैं तो हम डी को क्लिक करेंगे, print ad. So print advertisement में ये सब चीज़ें कंपोनेंट देखने को मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, the term C R M used in business strategy development means. A option है channel route market, customer retention manager, credit relationship manager और डी ऑप्शन है कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट। तो सी आर एम हर एक कंपनी में होता है, कंपनीज के अंदर बेसिकली रखे जाते हैं सी आर एम के एग्जीक्यूटिव्स। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट। तो कोई भी कंपनी जब अपने कस्टमर्स के साथ टाई अप्स करती है, रिलेशनशिप बनाती है, अपने प्रोडक्ट्स को ऑफर करती है या फिर लॉन्ग टर्म रिलेशंस को देखती है, तो उनको एक एग्जीक्यूटिव एज अ मैनेजर होता है एक प्रोसेस कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट का। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, सर उठा के जियो is the business tag line of. Option A है भारती एक्सा, बी है एल आई सी, सी है मैक्स इंश्योरेंस और डी है H D F C life. तो आपने बहुत बार देखा होगा टीवी कमर्शियल एड्स आती है, उसमें बोला जाता है सर उठा के जियो। तो इसका जो राइट आंसर है वो है H D F C life. तो ऐसे करके हमने अभी क्वेश्चन ट्वेंटी देख लिए हैं कि हमारे पास किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं बिजनेस एप्टीट्यूड में, business awareness में, और इसमें जितना आप मैक्सिमम पढ़ोगे, आप अपने नॉलेज को एनहेंस करोगे, जितना आप न्यूज़पेपर रीडिंग करते हो, बिजनेस न्यूज़ देखते हो, और टीवी पे जो न्यूज़ चैनल्स होते हैं उन पे स्पेशल एक प्रोग्राम भी आता है बिजनेस से रिलेटेड, जिसमें वो शेयर मार्केट और बाकी कॉर्पोरेट्स के बारे में इंफॉर्मेशन देते रहते हैं। आपको पढ़ना है अच्छे तरीके से बिजनेस एप्टीट्यूड को, क्योंकि ये बहुत बड़ा वेटेज रखता है आपके एंट्रेंस एग्जाम में। चाहे आप du jat का एग्जाम दे रहे हो, चाहे ip university का एग्जाम दे रहे हो, इसकी वैल्यू है। और आपको हमने बहुत डिटेल में पढ़ा है। अगर आपको अच्छे से क्रैक करना है एग्जाम को तो आप Higher Education की Application डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर से। हमने बीबीए और du jat के लिए स्पेशलाइज्ड कोर्स बनाया है जिसमें हमने business awareness को काफ़ी डिटेल में पढ़ाया है। ये सिर्फ ट्वेंटी क्वेश्चंस थे, इसके अलावा हंड्रेड्स ऑफ क्वेश्चन हमने आपको दिए हैं जिससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपकी नॉलेज भी बढ़ जाएगी। सो फ्रेंड्स, अगर आपका कोई भी डाउट है, क्वेरी है इन क्वेश्चंस को लेके, आपको कहीं प्रॉब्लम आ रही है प्रिपरेशन करने में, किसी कॉलेज को लेके, एंट्रेंस एग्जाम को लेके, तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिए और इसी तरीके के एजुकेशन वीडियोज़ के लिए बने रहिए हमारे चैनल Higher Education के साथ। Thank you so much.